नमस्कार, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी भी अच्छी चल रही होंगी। बहुत सारे कैंडिडेट इंतजार कर रहे हैं बेसब्री से Suchna sahayak का रिजल्ट कब आएगा। तो अब आपका इंतजार खत्म होने वाला है। आपके लिए एक डिपार्टमेंट से अच्छी न्यूज़ लेके आया हूँ कि आपका रिजल्ट की डेट जारी हो गई है। आपका इंतजार जल्दी खत्म होगा और रिजल्ट जारी होने वाला है। तो अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो और आप हमारा व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्योंकि इस एग्जाम से संबंधित जो भी अपडेट होगी Suchna sahayak के रिजल्ट से संबंधित सबसे पहले आपको इसी चैनल पे मिलने वाली है। आप बिल्कुल सही थंबनेल देख रहे हो जो मैंने बनाया है कि Suchna sahayak परिणाम 2024 रिजल्ट डेट जारी। आज यह स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक हो चुकी है, अब प्रोसेस आगे बढ़ेगा। उम्मीद करते हैं चुनाव आयोग ये परमिशन दे देगा। मतलब एक बैठक हुई है चुनाव आयोग की, बोर्ड की, और उसमें पूरी पूरी परमिशन मिलने की संभावना है। मैंने आपको पहले बताया था कि राजस्थान के अंदर सात भर्तियां हैं, उनके परिणाम का वेटिंग हो रही है, तो वो भी परिणाम आना है। तो आपके साथ हर एक चीज़ शेयर करूंगा, डिपार्टमेंट से क्या अपडेट आई है, राधे मीणा ने क्या अपडेट दी है और उसके अंदर अपना न्यूज़पेपर के अंदर क्या अपडेट है इस परिणाम को लेकर, हर एक चीज़ शेयर करूंगा। आप मेरे साथ आखिर तक बने रहें। सबसे पहले बात करूं, मैंने बोला कि आपको पता है कि राजस्थान के अंदर दो चरणों में चुनाव है, उन्नीस अप्रैल और छब्बीस अप्रैल। इन चुनावों का होने के बाद ही मैंने बताया कि आपको मोस्टली संभावना है कि आपका रिजल्ट आने की, बट जहां तक दिख रहा है आपका रिजल्ट अप्रैल के इसी मंथ में आपका रिजल्ट जारी हो जाएगा। तो आपका इंतजार जल्दी खत्म होगा क्योंकि जारी करना पड़ेगा और आपको साठ दिन का फिर टाइमिंग भी देना है टाइपिंग के लिए, वो भी चीज़ आपके साथ शेयर करूंगा। पहले शेयर करते हैं कि न्यूज़पेपर के अंदर क्या है। अनुमति दे तो सात भर्तियों का परिणाम जारी हो। सात भर्तियों के लिए सत्रह हजार दो सौ इकहत्तर पदों का परिणाम जारी होना है। इसमें Suchna sahayak है मेन हमारी, एएनएम भर्ती है, जीएनएम भर्ती है, एग्रीकल्चर सुपरवाइजर भर्ती है, जूनियर अकाउंटेंट भर्ती है, संगणक की भर्ती और सीएचओ की भर्ती है। मतलब इन भर्तियों के तो पेपर हो चुके हैं और इनके परिणाम मोस्टली तैयार है, आंसर की भी जारी हो चुकी है, सीएचओ की आंसर की आज जारी हो जाएगी, तो ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है। वो सबसे पहले हमारा Suchna sahayak का ही रिजल्ट है, क्योंकि 2024 के अंदर सबसे पहले Suchna sahayak का ही एग्जाम हुआ था और आपको टाइपिंग का भी टाइम चाहिए तो सबसे पहले यही रिजल्ट आएगा। अब आचार संहिता लगने के कारण ये चुनाव आयोग ने परमिशन नहीं दी, इन सब के कारण ये रिजल्ट हमारे रुके हुए हैं। जैसे ये रिजल्ट आएंगे तो जैसे ही आचार संहिता से हटेगी या चुनाव आयोग हमें परमिशन देगा, वैसे ही हमारे रिजल्ट जारी हो जाएंगे। बोर्ड अपना काम कर रहा है, आपके रिजल्ट आखिरी मोड पे है, एक तरह से नब्बे परसेंट तैयार है, जल्दी आपको अनुमति मिली और आपका रिजल्ट जारी हुआ, बस इतना ही टाइम लगने वाला है। अब राधे मीणा की जो आ, मीटिंग हुई है या वहाँ मीटिंग में गए थे या स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक हुई है, मतलब चुनाव आयोग से और कर्मचारी चयन बोर्ड की क्या मीटिंग हुई है, उसमें क्या संभावना है रिजल्ट को जारी करने की, क्या परमिशन मिलेगी, वो भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। अभी राधे मीणा ने बताया, जो राधे मीणा का पेज है आप देख सकते हो, उन्होंने खुद जानकारी दी है। आज यह स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक हो चुकी है, अब प्रोसेस आगे बढ़ेगा। उम्मीद करते हैं चुनाव आयोग परमिशन दे देगा। यदि परमिशन मिलती है तो Suchna sahayak 24 से लेकर 26 अप्रैल, जूनियर अकाउंटेंट मई के प्रथम सप्ताह तक इनका परिणाम जारी होने की शत प्रतिशत संभावना है। कितनी? मतलब 100% आशंकाएं हैं, संभावना है कि आपका रिजल्ट जारी हो जाएगा। अब चुनाव आयोग जैसे ही परमिशन देगा, अब इन्होंने देखो 24 या 26 अप्रैल क्यों दिया है, मतलब इसके बाद रिजल्ट जारी होना है। हो सकता है 27 को हो जाए, 28 को हो जाए, क्योंकि राजस्थान के अंदर 19 और 26 अप्रैल को चुनाव है और चुनाव आयोग चाहता है कि चुनाव बिल्कुल फेयर हो, निष्पक्ष हो, किसी को ऐसे ना लगे किसी के फेवर में हुआ है। जैसे ही ये चुनाव हो जाएंगे राजस्थान के अंदर, राजस्थान का सिस्टम चुनावों से हट खत्म हो जाएगा, कोई मुद्दा नहीं रहेगा, तो कर्मचारी चयन बोर्ड अपना रिजल्ट जारी कर सकता है, चुनाव आयोग परमिशन दे देगा। तो इसका मतलब है 26 अप्रैल के बाद बाद आपका अप्रैल के लास्ट वीक में आपका रिजल्ट जारी हो जाएगा। और जो जूनियर अकाउंटेंट वाले हैं उनका रिजल्ट कब होगा, मई के प्रथम सप्ताह में रिजल्ट जारी होने वाला है। तो ये डिपार्टमेंट की अपडेट है, स्क्रीनिंग कमेटी की जो बैठक हुई है। तो जल्दी आपका इंतजार खत्म होने वाला है, मेरे साथ जुड़े रहें। जैसे भी कोई और अपडेट आएगी तो मैं आपको जरूर इन्फॉर्म करूंगा। अभी तक तो यही अपडेट है आपके एग्जाम से संबंधित। तो Suchna sahayak की आप टाइपिंग जारी रखें, आपका एग्जाम जारी होने वाला है इसी मंथ में। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए मेरे साथ जुड़े रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, धन्यवाद।